नमस्कार, मैं यश भट्ट स्वागत करता हूं आपका अभय न्यूज 25 दिसंबर शनिवार शाम के बुलेटिन में। आइए देखते हैं आज दिन भर की प्रमुख खबरें।
इस बुलेटिन के प्रायोजक हैं R K Niwas by R K developers. शानदार घर खरीदें अब अपने बजट में।
इंदौर के अपर कलेक्टर ने शिप्रा को प्रदूषित करने वाली 3 फैक्ट्रियों में से एक को सील कर दिया है, जबकि 2 के संचालकों को नोटिस जारी किया है। सील की गई फैक्ट्री का ट्रीटमेंट प्लांट बंद था। फैक्ट्री का गंदा और प्रदूषित पानी खान नदी में छोड़ा जा रहा था, जबकि 2 फैक्ट्रियों ने कंपनी स्थापना की अनुमति नहीं ली थी। बगैर अनुमति के खोली गई इन फैक्ट्रियों का गंदा पानी खान नदी में छोड़ा जा रहा था। दरअसल इंदौर कलेक्टर मनीष सिंह के आदेश पर अपर कलेक्टर पवन जैन इन फैक्ट्रियों की जांच करने पहुंचे थे। आकाश नमकीन की प्रोडक्शन यूनिट के दोनों एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट बंद पाए गए हैं। टैंकर से बिना प्राइमरी ट्रीटमेंट के दूषित पानी कॉमन एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट में भेजा जा रहा था। मानकों का उल्लंघन करने पर जिला प्रशासन ने फैक्ट्री की प्रोडक्शन यूनिट सील कर दी है। इसी तरह मेसर्स GNS industry Sanwer road के संचालक कपिलेश रमनानी को भी नोटिस जारी किया गया है। GNS company confectionery बनाती है और कंपनी ने जल अधिनियम के तहत प्रदूषण बोर्ड से अनुमति नहीं ली थी। संचालक ने बगैर अनुमति कन्फेक्शनरी उद्योग स्थापित किया और खराब पानी को निकालने की कोई व्यवस्था नहीं की। इसी तरह जयश्री सालासर इंडस्ट्री सावे रोड के संचालक गणेश विजयवर्गीय को भी नोटिस जारी किया गया है। यह कंपनी प्लास्टिक दाना बनाती है और प्रदूषण बोर्ड से प्लास्टिक दाना उद्योग स्थापित करने की इसने अनुमति नहीं ली है। अभय न्यूज़ अपने दर्शकों के स्नेह और सहयोग का हमेशा से आभारी रहा है। इसी क्रम में इस बार हमने सम्मानित किया अपने टॉप फैन अभिलाष चौहान को। अभिलाष पेशे से बैंक मैनेजर है और फिलहाल कोटा में रहते हैं, लेकिन अपने शहर की गतिविधियों से लगातार जुड़े रहते हैं। अभय न्यूज़ इन सभी दर्शकों का सम्मान करता है जो अपने शहर देश में हो रही घटनाओं की जानकारी रखते हैं और अपना योगदान देते हैं।
जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभय न्यूज समय समय पर अपने दर्शकों का आभार मानता आया है और उनका सम्मान करता आया है। इसी कड़ी में आज हमारे टॉप फैन से मिलेंगे जिनका नाम है अभिलाष जी चौहान। ये हमारे हर बुलेटिन पे, हमारे फेसबुक पे पेज पे, हर पेज पे कमेंट करते हैं और हमारा बुलेटिन शेयर करते हैं। तो आज इनका सम्मान करेंगे। अभिलाष जी, ये आपका गिफ्ट।
धन्यवाद, thank you.
और आप अभय न्यूज को क्यों पसंद करते हो और आप हमारे दर्शकों तक क्या संदेश देना चाहेंगे?
Abhay news बहुत क्रिएटिव न्यूज़ पेश करता है, बहुत यूनिक न्यूज़ पेश करता है जो आसानी से आम जनता तक पहुंच पाता है और आम जनता उसको समझ पाती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले टाइम पे अभय न्यूज़ एक इंटरनेशनल न्यूज़ पे कन्वर्ट हो और बहुत आगे तक जाए। ईस्ट और west, Abhay news is the best.
धन्यवाद अभिलाष जी आपका हमारा बुलेटिन रोज देखने के लिए। ऐसे अपने सुझाव हम तक पहुंचाते रहिए और हम हमारे दर्शकों से भी यही अपील करना चाहते हैं, यही उम्मीद रखते हैं कि
बिल्कुल, like and comment, Abhay news is the best. Yes,
हमारा बुलेटिन देखें, उसको अपने ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
धन्यवाद।
शहर के युवा के साथ अजीबोगरीब तरीके से साइबर ठगी हो गई। उसके पास ना किसी का फोन आया ना ओटीपी आया, लेकिन उसके खाते से तड़के 3 से 5 तक 11 ट्रांजैक्शन से 1,96,000 रुपए कट गए। हालांकि रुपए कटने का मैसेज देखकर युवक भौचक रह गया। दरअसल गौघाट क्षेत्र में शीतल परिसर में रहने वाले यश गायकवाड़ के साथ ठगी की वारदात हुई। उनका HDFC bank की 3 बत्ती शाखा में अकाउंट है। 21 दिसंबर की रात 3 से लेकर 5 के बीच उनके खाते से 11 बार ट्रांजैक्शन किया और 1,96,000 रुपए निकाल लिए। सुबह रुपए कटने का मैसेज देखकर गायकवाड़ के हाथ पैर फूल गए। उसने साइबर सेल में ठगी की रिपोर्ट दर्ज कराई है। हालांकि प्रारंभिक जांच में यह सामने आया है कि यश ने विदेशी वेबसाइट से खरीदी की थी। संभवतः उसके डेबिट कार्ड को क्लोन कर लिया गया और वारदात कर ली गई। हैकर्स इस तरह का काम करते हैं, इसके लिए ओटीपी की जरूरत नहीं होती। वीकेंड और क्रिसमस अवकाश के कारण श्री महाकालेश्वर मंदिर में भीड़ बढ़ गई है। सुबह से ही मंदिर में बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंचे। दर्शन के लिए आने वाले श्रद्धालुओं में बड़ी संख्या में बाहरी श्रद्धालु हैं। इनकी मौजूदगी के कारण कतार बाहर चार धाम मंदिर तक दिखाई दी। लोगों ने प्रोटोकॉल के साथ विशेष दर्शन व्यवस्था में भी दर्शन किए। भीड़ अधिक होने से गर्भगृह में दर्शन प्रतिबंधित कर दिए गए। लोगों ने बैरिकेड से ही बाबा महाकाल के दर्शन किए।
भी छुट्टियां चल रही है, इसमें अधिक से अधिक तादाद में दर्शनार्थी या महाकालेश्वर मंदिर में आ रहे हैं। इस पे ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम हज़ारों की संख्या में अभी तक लोग दर्शन कर चुके हैं। अभी पूरा दिन बाकी है। जो अभी रसीदें मिलती है मंदिर की तरफ से, उसमें भी लाइनें लग रही हैं और इस कारण से अभी खूब ज़्यादा भीड़ बढ़ने के कारण से भक्तों को अच्छे दर्शन भी मिल पा रहे हैं।
जीरो पॉइंट ब्रिज पर हीरा मिल रोड की तरफ शनिवार की दोपहर एक आयशर और पिकअप के बीच सीधी टक्कर हो गई। हादसे के बाद आयशर पलटी खा गई। दुर्घटना में 2 लोग घायल हुए हैं। दरअसल हादसा शनिवार करीब 3 बजे हुआ। हीरा मिल तरफ से आ रही आयशर और फ्रीगंज ओवरब्रिज से नीचे उतर रही पिकअप के बीच सीधी भिड़ंत हो गई। हादसा इतना भीषण था कि आयशर पलटी खा गई। अवैध कॉलोनी काटने के लिए कुख्यात गोपाल बैरागी के खिलाफ नानाखेड़ा पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है। दरअसल लोगों के साथ धोखाधड़ी करने के लिए बदनाम गोपाल बैरागी ने सरकारी जमीन पर आनंद नगर नाम से अवैध कॉलोनी काट दी थी। बसंत विहार से लगी इस कॉलोनी के लिए लोगों से उसने जमकर वसूली की थी। कई लोगों को तो उसने एक ही प्लाट 3 से 4 बार बेच दिए थे। नगर निगम की ओर से नानाखेड़ा थाने में शिकायत की गई। पुलिस ने जांच के बाद अवैध कॉलोनी काटने वाले गोपाल दास पिता कन्हैया लाल बैरागी के खिलाफ प्रकरण दर्ज किया है। नगर निगम भवन निरीक्षक निशा वर्मा ने थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई थी। नगर निगम भवन निरीक्षक निशा वर्मा ने थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई थी।
रामघाट स्थित नागचंद्रेश्वर मंदिर में बीती रात चोरी की वारदात हो गई। वारदात शुक्रवार शनिवार की दरमियानी रात हुई। चोरी का पता शनिवार सुबह उस वक्त चला जब पुजारी मंदिर पर पहुंचे। दान पेटी का ढक्कन काटकर बदमाश दान राशि निकाल ले गए। पंडित राहुल गुरु कुंडावाला ने बताया कि आए दिन घाट पर असामाजिक तत्व घूमते रहते हैं। वह नशा करके वारदात को अंजाम देते हैं। पुलिस प्रशासन को सूचना देने के बाद भी वह कार्रवाई नहीं करते। दान पेटी में करीब 1500 से 2000 रुपए थे, यह सब ले गए।
ये रामघाट का नागचंद्रेश्वर मंदिर है। अधिकतर अनाधिकृत लोग रात में आते हैं और यहाँ पर ऐसा कि उधम मचा के चोरी करके जाते हैं। 15 दिन पहले भी यहाँ पर चोरी हो चुकी है और आज अन्यथा रात में भी यहाँ पर चोरी हुई है। व्यक्ति यहाँ का पेटी का डब्बे का ढक्कन काट कर जितने भी यहाँ पर जो भगवान की सिलक थी वो सब यहाँ से ले गए। और हमने कई बार प्रशासन से भी बोला है कि यहाँ पर ऐसा कि कैमरा लगाया जाए जो रात में अनाधिकृत लोग आते हैं, लोगों के यहाँ पे पर्स पेंट दोनों चोरी हो जाते हैं। उसके लिए भी हमने बोला है कि आप यहाँ पर व्यवस्था करी जाए, मगर यहाँ पर ना कोई गश्त होती है ना कोई व्यवस्था यहाँ पर। इसमें कम से कम 1,500 से 2,000 रुपये का सिल्लक था सब भगवान के, वो यहाँ से वो चोर लेके चला गया।
शायर सिराज अहमद सिराज शनिवार को फानी दुनिया को अलविदा कह गए। पेशे से एडवोकेट सिराज ने कई मुशायरों में भाग लिया और अपने उम्दा कलामों से मिसाल कायम की। उन्हें गंगा जमुनी तहजीब का शायर माना जाता है। वह अपनी शायरी की तरह ही अदालत में जिरह भी बेहतर करते थे। मगरिब के नमाज के बाद उन्हें सुपुर्द खाक किया गया। सेफ ड्राइव सेव लाइफ और बेटी बचाओ का संदेश लेकर सिलीगुड़ी के अभय पाल साइकिल से देश नापने निकले हैं। करीब 22,000 किलोमीटर की यात्रा करने का उनका लक्ष्य है। एक साल पहले दिसंबर 2020 में उन्होंने यात्रा शुरू की थी और शनिवार को वह ujjain पहुंचे। अभय पॉल ने बताया कि वह सेफ ड्राइव सेव लाइफ का संदेश लेकर साइकिल यात्रा पर निकले हैं। एक साल पहले उन्होंने अपनी यात्रा शुरू की थी। अब तक वह अपनी करीब 60% यात्रा पूरी कर चुके हैं। अभी भी 40% उनकी यात्रा बाकी है। पॉल ने बताया कि लोग यात्रा में उनकी मदद कर रहे हैं।
नमस्ते सभी को, मेरा नाम अभय पाल। मैं पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी से पूरे भारत के लिए साइकिल यात्रा करने निकला हूँ। पिछले साल दिसंबर में लगभग एक साल के बाद आपकी शहर ujjain में पहुंचा हूँ। तो मेरा मेन जो कारण है पूरे भारत के, मैं रोड सेफ्टी और बेटी बचाओ के चलते छोटी सी प्रचार चला रहा हूँ। आपको शायद पता होगा हमारे देश में जिस तरह से एक्सीडेंट बढ़ते जा रहा है, रोड हादसा, इसको कम करने के सरकार भी प्रयास कर रहे हैं और कुछ लोग भी इसके लिए काम कर रहे हैं। मैं सभी को विनती करता हूँ कि ट्रैफिक रूल्स पहन लीजिए। मेरा इस जर्नी में काफ़ी मैं हादसा देख चुका हूँ, कुछ बाइक वालों को मेरा आंखों के सामने एक्सीडेंट हुआ। तो सभी को बाइक वालों को विनती है कुछ जरूर आप हेलमेट पहन लीजिए, कानून जो बन रहे हैं आपके फायदा के लिए। तो इसी के चलते मैं पूरे भारत में छोटे से प्रयास चला रहा हूँ, पूरा भारत तक चलूंगा। अभी तो भारत की मान लीजिए 60% में कंप्लीट कर लिया और बाकी 40% बाकी 22,000 के आसपास।
कितने किलोमीटर की यात्रा होगी आपकी लगभग? से आम
गवर्नमेंट तरफ से इस तरह से सहयोग में उम्मीद नहीं की, बट लोगों ने काफ़ी तरह मदद कर रही।
नॉन इंटरलॉकिंग कार्य के चलते रतलाम मंडल से होकर चलने वाली 9 ट्रेनों को 26 दिसंबर से 7 जनवरी तक रेलवे ने निरस्त कर दिया है। 28 दिसंबर को इंदौर से चलने वाली गाड़ी संख्या 20917 इंदौर पुरी एक्सप्रेस, 30 दिसंबर को पुरी से चलने वाली 20918 पुरी इंदौर एक्सप्रेस, 30 दिसंबर को वलसाड़ से चलने वाली 22909 वलसाड़ पुरी एक्सप्रेस, 26 और 2 जनवरी को पुरी से चलने वाली 22910 पुरी वलसाड़ एक्सप्रेस, 26 दिसंबर को बीकानेर से चलने वाली 20471 बीकानेर पुरी एक्सप्रेस, 29 दिसंबर को पुरी से चलने वाली 20472 पुरी बीकानेर एक्सप्रेस, 26 दिसंबर को शालीमार से चलने वाली 20972 शालीमार उदयपुर एक्सप्रेस, 5 जनवरी को अहमदाबाद से चलने वाली 09447 अहमदाबाद पटना साप्ताहिक, 7 जनवरी को पटना से चलने वाली 09448 पटना अहमदाबाद साप्ताहिक ट्रेन निरस्त रहेगी। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन यानी सुशासन दिवस पर नगर निगम ने प्लॉग रन का आयोजन किया। दशहरा मैदान से शुरू हुई रन में स्कूली बच्चों और रन में शामिल लोगों ने सड़कों की सफाई भी की। इस दौरान कलाकारों और रन में शामिल होने वालों को सम्मानित भी किया गया। शहीद पार्क पर आयोजित कार्यक्रम के अतिथि सांसद अनिल फिरोजिया, पूर्व निगम अध्यक्ष सोनू गहलोत और निगम आयुक्त अंशुल गुप्ता थे।
पूर्व प्रधानमंत्री पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्म दिवस के अवसर पर सुशासन एवं जीरो बेस कार्यक्रम है। स्वच्छता अभियान को लेकर ujjain नगर निगम ने ये कार्यक्रम रखा है, जिसमें हजारों हजारों बच्चों ने भाग लिया, सफाई भी करी है और आज ये संदेश दिया है पूरे शहर को, पूरे ज़िले को कि ujjain को अगले वर्ष हमको नंबर 1 बनाना है। इसका हमने आज संकल्प।
चाइल्ड फ्रेंडली संस्था ने श्री महाकालेश्वर मंदिर से 4 बच्चों को रेस्क्यू किया है। यह बच्चे मंदिर के बाहर तिलक लगा रहे थे। आधार पंजीयन और अपडेशन का काम 27 दिसंबर से शुरू होगा। 22 जनवरी तक यह काम चलेगा। रात एक बार फिर गर्म होने लगी है। रात का तापमान 12 डिग्री पर पहुंच गया है। इसी सप्ताह न्यूनतम तापमान 5 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। अधिकतम तापमान 25 डिग्री पहुंच गया है। भाजपा ने पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती बूथ स्तर पर मनाई। इस दौरान अटल जी के चित्र पर माल्यार्पण किया गया और पुष्पांजलि अर्पित की गई। तो आपने देखा आज का हमारा बुलेटिन। आपको ये बुलेटिन कैसा लगा, अपने सुझाव हमें जरूर पहुंचाएं। और जाने से पहले अभय न्यूज़ परिवार आप सभी से निवेदन करता है कि मास्क जरूर लगाएं, सामाजिक दूरी का पालन करें और स्वस्थ रहे। धन्यवाद।